पटना में सोववार को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माधियम से सूचना जनसंपर्क विभाग के सचीव अनुप कुमार, स्वास्त विभाग के सचीव लोकेश कुमार सी, पुलिस मुख्याले से ADG, जीतेंदर कुमार एवं आवदा परबंदन विभाग के अपर सचीव राम आपदा राहत केंद्र जो अभी हमारे आज चल रहे हैं, वो 201 हैं, इनमें लगबग 72,000 लोग अभी इनका लाब उठा पा रहे हैं, जो स्कूल लेविल पे पंचायत इस्तर पर क्वारेंटाइन कैंप्स चल रहे हैं, इनकी संख्या आज की तिमें 1203 है और इनमें 10,700 लोग अभी आवासित हैं, और इसी क्रम में आज एक निर्ने लिया गया है कि अब ब्लॉक इस्तर पर भी क्वारेंटाइन कैंप बनाया जाएगा, और बहुत सारे लोग जो बाहर से किसी तरीके से आ गये हैं या आ जा रहे हैं, और वहाँ पर पूरी सुविधा दी जाएगी और मॉनिटरिंग आसान होगी, इस वज़े से इसके बारे में आपदा प्रबंदन विभाग से राम चिंदर्जी उनों के साथ जुड़े हैं, वो बताएंगे बाद में, अभी तक जो हम लोग को कॉल्स और मैसेजज़ आए हैं, जो बिहार के बाहर फसे हुए हैं, बिहार के मॉनिटरिंग आपदा प्रबंदन विभाग से दी जाती हैं, उसके अंतरगत अभी तक पच्चिस लाग पंदरा हजार आवेदन रजिस्टर्जी उनों को आचुके हैं, और इनमें जो सम्मिलित लोग हैं, उनकी संख्यात 14,25,000 हैं, जो बिहार के बाहर फसे हुए बिहार के लोग हैं, उनको जो मुख्यमंतरी रहत कोश के माध्यम से मुख्यमंतरी विशेष रहता आपता प्रबंदन विभाग के माध्यम से दी जाती हैं, उसके अंतरगत अभी तक 25,15,000 आवेदन रजिस्टर हो चुके हैं अमनों के पास, और 15,92,000 को ये राशी अभी तक उनक और करीब 21,83,000 आवेदनों की जांच भी हो गई है, तो ये प्रक्रिया चल रही है और अभी तक हमारे पास लगातार आवेदन आ रहे हैं इसके अंतरगत, जो बिहार फांडेशन के माध्यम से 9 राज्यों में, 12 शहरों में हमारे रात केंदर चलाय जा रहे हैं, उनकी संख पचपन है 55 और इसमें अभी तक 12,35,000 लोग इसके बेनिफिशरी रहे हैं, नए मामले 73 आए हैं, 73 इनमें से कुछ आज के हैं और कुछ कल के प्रेस कंफरेंस के बाद कल के हैं, दोनों मिला करके 73 हैं, 24 गंटे में एक वेक्ती बेगुसराय के ठीक हो चुके हैं, ठीक हो करक इसकी संक्या बढ़कर 57 हो गई है, पुल टेस्क हम लोगों ने अब तक 18,189 किया है, 18179 और इसमें 328 लोग पोजिटिव पाए गए हैं, एक्टिव केस आज के डेट में जीलो में 279 हैं, 269 पोजिटिव केस अभी बी एक्टिव हैं, जबी इन जीलो में, हाल में चार जील जुड़े हैं, जिनमें जहां के निवासियों में संक्रमन की पूर्ष्टी हुई है, वे चार जीले हैं, जहानाबाद, मदुबनी, पूर्निया और दर्भंगा हाउस टू हाउस सर्वे जो हो रहा है, उसमें अब तक हम लोग 73,82,000 घरों का सर्वेक्शन करा चुके हैं, इसमें से 269 वेक्टि में बुखार खासी अमसास लेने की तकलीफ, सास लेने की तकलीफ के लक्षन मिले हैं, और इनमें से 1906 वेक्टियों का सेंपल लिया जा चु राज्यों से रभिहार आ रहे हैं और आने के बाद उनका अस्पताल में जाच किया जा रहा है, इसके आलोग में हम लोग सभी से अनुरोद कर रहे हैं कि जबी वी वो बाहर से आ रहे हैं तो अपनी यात्रा से संबंदित सूचना न चुपाएं, हमारे स्वास्त कर्मियों क को उसकी सूचना दें और अस्पताल में जाके अवस्ते अपना जाच कराएं, साथ ही सभी लोगों कोई अडवाइजरी जारी किया गया है कि बाहर निकलते समय मास्क कावा से प्रयोग करें और दो वेक्ति के बीच में एक से दो मीटर की दूरी रख करके अपना काम काच कर और इस परकार सोशल डिस्टेंसिंग के मानको का पालंड करें धन्यवाद है ब्रूप में एक प्रश्ण किया गया है विदेशियों के बारे में इनके बारे में मैं बता दूँ कि इस तौरान के अब्धी में कुछ विदेशी जिनके द्वारा वीजा की शर्तों का उलंगन किया गया था उनके विरुद्थ Foreigners Act के अंतरगत कांड दर्श किये गये हैं ऐसे कांडों की संख्या साथ है पटना और अररिया में दोनों जिलों में दो-दो और बकसर, किशनगंज और समस्तिपूर में एक-एक कांड़ इन साथ कांडों में कुन विदेशी वेक्ति जिनने ग्रफता किया गया उनकी संक्या 66 है 66 वेक्ति हैं जिनको ग्रफता के विदेशी नागरिक है ये जिनोंने वीजा की शर्तों का उलंगन किया था इसलिए Foreigners Act के तहत कांड दर्श किया गया मेरी तरफ से आज के लिए इतना ही दन्यवाद सर एक्स्क्यूजवली स्टुदेंट्स रिलेटेड प्राब्लम्स के लिए सर हम लोगो एक हेल प्लाइन बनाया था सर वह मीडिया को भी ब्रीफ किया था सर तेईस तारिक से वह कारेरत है वह 2294600 अभी तक सर तेईस तारिक से लेके आज अभी तक सर थोजन्ड थर्टी एट काल्स आ चुका है सर इसमें मेजारिटी काल्स राजस्तान से है सर 357 उसके बाद सर डिल्ली से 103 उत्तरपदेश से 60 मध्यपदेश से 40 पंजाब से 30 वेस्ट बंगाल से 25 करनाटका से 23 हरियान से 24 महारास्ट्र से 16 जारकंड से 18 औरिस्था से 12 और अन्नी राज़ों से सर पांच चार तीन इस तैप का काल्स आया सर इसमें मुक्रिप से सर तीन इश्यूस के लिए के काल्स आया है उसमें सर 90 परसेंट जो काल्स है वो हम लोग गर आना चाहते हैं को आने के लिए व्यवस्ता खर लिए इसका 90 परसेंट है सर दूसरा 5 परसेंट है सर जो आमको खाने के दिक्कत है इसका रिलेटेड है सर हम लोगो जहां खाने के प्राब्लम है सर हम लोगो उन लोगों को काना उपलब्द करा दिया है वो सम्मंदित जिलाप्रशासन से बात करके और जहां पैसे के प्राब्लम है सर उन लोगों को हम लोगो जो मुक्यमंत्री विशेश सहायत का रुप से हम लोगो एक हजार रु खराा दिया है सबूर जो गर गर आने के संब्न दिधित सर जैसे सर मे चे?, के आलोक में हम लोग उन लोगों को बता दिया है सब सरकार का जो आदेशख होगा उन फिर हम लोगों बताने के लिए उन लोगों को इनवर्मेशन दिया संद्र थैंकि중 ह mythology